So hello my dear friends, एक बार फिर से आपका अपने चैनल Target Semester पे आप लोग का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपकी वीडियो में जो आप लोग के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे वो सारे डाउट्स करेंगे। किसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो बता दें, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो आप लोग के अनिवार्य सब्जेक्ट है आपके गोरखपुर विश्वविद्यालय में, उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो में, इस पीडीएफ में मिल जाएंगे। आपको ये पीडीएफ भी आपको हम अवेलेबल करा देंगे, उसकी भी टेंशन मत लीजिएगा। बस आप लोग एकदम ध्यान से देखते रहिए, ये वीडियो आज आपके लिए रामबाण सिद्ध होने वाली है, ठीक है। इस वीडियो को देख लीजिए, उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज रहेंगे वो आज के बाद आपको परेशान नहीं करेंगे। अब बीए, B.Com, बीएससी किसी भी कोर्स से हो, आप सभी लोग के लिए अनिवार्य पेपर ये आपका है, तो सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर्टिकुलर बीए, B.Com, बीएससी के लिए वीडियो नहीं, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सब लोग देखते रहे, ठीक है। देखिए टोटल जो क्वेश्चंस होंगे आपको टोटल यहाँ बारह पेज का ये पीडीएफ है, जिसमें कि हम कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सबसे पहले उसको देख लें, फिर नेक्स्ट आप लोग को पीडीएफ बनाकर उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पार्ट टू में रहेंगे वो डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। लेकिन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको इसी पीडीएफ में मिल जाएंगे। चलिए वीडियो को अभी लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दो, उसके बाद वीडियो में आप आगे कंटिन्यू करिए, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए पंडित दीनदयाल ने किस अधिवेशन में सर्वप्रथम अध्यक्षीय भाषण दिया था, यानी यहाँ पर देखिए कुछ जो आप लोग के वर्ड होंगे उस पर ध्यान मत दीजिएगा, क्योंकि टाइपिंग करने में इंसान का ये हाथ इसमें थोड़ी बहुत दिक्कत होती रहती है, ठीक है। आपके लिए मेहनत से टाइप किया जाता है तो उसको आप एक बार ध्यान से देख लीजिए, जो भी दिक्कत है उसको इग्नोर करिएगा। बस आपके लिए समझना चाहिए कि क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्वेश्चन क्या है, ठीक है। यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस रहेंगे, एमसीक्यू प्रणाली पे आपके पेपर होने वाले हैं। तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए मुंबई अधिवेशन में, कालीकट अधिवेशन में, मेरठ अधिवेशन में, पूना अधिवेशन में। तो जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कालीकट अधिवेशन में क्या हुआ था, पंडित दीनदयाल ने यहाँ पर सर्वप्रथम अध्यक्षीय भाषण दिया था, ठीक। क्लियर हो गया आप लोग का पहला आंसर का आपका जो बी ऑप्शन होगा वो सही होगा, ठीक। यहाँ पर सेकंड जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय श्रमेव जयते कार्यक्रम कब आरंभ हुआ, यानी श्रमेव जयते कार्यक्रम तो फ्रेंड्स आप लोग का हो जाएगा सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ सोलह ईस्वी। यहाँ पर सभी ऑप्शंस आप देखोगे तो कंफ्यूज जाओगे, इसलिए जो राइट आंसर है उसको अपने दिमाग में बैठा लीजिए। कॉपी पेन पे अगर आप लेकर बैठे हो तो कॉपी पेन पे नोट कर लीजिए। ये आपका ऑप्शन नंबर बी यानी सोलह अक्टूबर दो हज़ार सोलह में आप लोग का श्रमेव जयते कार्यक्रम का आरंभ हुआ था, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, पंडित दीनदयाल के एकात्म मानववाद के अनुसार मानव किस गुण से परिपूर्ण है? तो इसका जो आपका ऑप्शन होगा भौतिक, मनोवैज्ञानिक, बौद्धिक, आत्म आध्यात्मिक और यहाँ पे उपयुक्त सभी। तो आपका जो तीनों है ना, यानी भौतिक, मनोवैज्ञानिक, बौद्धिक या आत्म यहाँ पर आध्यात्मिक, ये तीनों आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। तो उपयुक्त सभी आप लोग का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। यहाँ पर फिर हम चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चंस को क्या है कि मैं पढ़ देता हूँ, आप लोग इसको नोट कर लेंगे तो काफ़ी बेहतर रहेगा। बाकी तो पीडीएफ हम प्रोवाइड कर ही देंगे आप लोग को। पीडीएफ का मिलेगा बता दें, पहले क्लियर कर देते हैं, जो आपका पूरा क्वेश्चंस की जो पीडीएफ है वो आप लोग को टारगेट गुरु के TELEGRAM पे हम लोग अवेलेबल करा देंगे। वीडियो खत्म होगी तो आप लोग को मैसेज कर देना, वहाँ पे हम आपको डाल देंगे, ठीक।
यहाँ पर देख लीजिए, उसे वीडियो देख लीजिए, नोट बनाएंगे खुद से। अगर मान लीजिए वीडियो में हम पढ़ रहे हैं, आप उसको लिख रहे हो तो ये काफ़ी अच्छा है। पीडीएफ तो क्या है, पीडीएफ तो आपके पास मोबाइल में हज़ारों पीडीएफ भरे होंगे, लेकिन कोई वैल्यू नहीं, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो इससे आपको तुरंत एक्शन में रहिए, जो चीज़ बोलते हैं उसे तुरंत करेंगे तो फिर चीज़ें ज़िंदगी में हमेशा किसी काम को कल पे मत डालिए, ठीक है। आप सोचेंगे पीडीएफ मिलेगा तो हम क्वेश्चन को पढ़ लेंगे, पीडीएफ मिलेगा तो हम इसको नोट नोट कर लेंगे, तो ऐसा नहीं है। आप वीडियो को प्यूज कर लीजिए, क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, उसके बाद अच्छे से करिए, ठीक है। थोड़ा अपने आपको थोड़ा एक्टिव रखिए, अपने आप से थोड़ा मेहनत करवाइए, संघर्ष करवाइए, क्योंकि संघर्ष स्टूडेंट की लाइफ में जब तक संघर्ष नहीं होगा तब तक आपको रिजल्ट परिणाम आपको नहीं देखने को मिलेगा जितना आपको चाहिए, ठीक है। तो संघर्ष करते रहिए, संघर्ष के लिए हमेशा तैयार रहिए, ठीक है। जौनपुर चुनाव में पंडित दीनदयाल किसके नाम पर चुनाव लड़ने के लिए मना किया? तो उन्होंने सीधे देखिए यहाँ पे ऑप्शन रहेगा ब्राह्मण के नाम पे, क्षत्रिय, यहाँ पर कायस्थ या वैश्य। तो यहाँ पे ब्राह्मण, यानी ब्राह्मण के नाम पे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने यहाँ पे चुनाव लड़ने के लिए मना कर दिया था ब्राह्मण के नाम पे, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर आप लोग का जो ए आ रहेगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप आगे बढ़ते हैं, आगे जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि पंडित दीनदयाल के व्यक्तित्व का सबसे बड़ा आकर्षण क्या था, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, option number B, तो यानी कि दोनों आपका राइट आंसर हो जाएगा। जमीनी स्तर पर कार्य करना और सादगीपूर्ण व्यवहार, उनका जो सादगीपूर्ण व्यवहार था और जमीनी स्तर पर काम करना उनको काफ़ी आकर्षण करता था, ठीक है। यहाँ पर आप लोग को चीज़ें हैं दिमाग में बैठाते चलिए, ठीक है। यहाँ पर पंडित जी के अनुसार जनता के विचार कैसे बदलने चाहिए, पंडित जी के अनुसार जनता के विचार कैसे बदलने चाहिए, इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे जन शिक्षा माध्यम, यानी कि ऑप्शन को ध्यान मत दीजिए, यहाँ पे आंसर देखिए जन शिक्षा माध्यम, इनका जो अनुसार जनता का विचार होना चाहिए जन शिक्षा माध्यम, ठीक है। आगे बढ़ते पंडित जी ने यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पंडित जी ने, यानी पंडित जी मतलब समझ रहे हो ना, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, पूरा नाम यहाँ पे नहीं लिखा गया, शॉर्ट में लिखा गया। पंडित जी ने जनसंघ को कैसे पहचान दिलवाई, ठीक, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। पंजी पंडित जी ने जनसंबंध को कैसे यहाँ पे पहचान दिलाई, तो फ्रेंड्स आपका जो राइट आंसर हो जाएगा एकात्म मानववाद के माध्यम से, यानी कि जो आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का एकात्म मानववाद के माध्यम से उन्होंने पहचान दिलाई, ठीक। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पर देखिए दीनदयाल किस बात के पक्षधर थे, यानी कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय किस बात के पक्षधर थे, किस बात के पक्ष में रहते थे। तो यहाँ पर ऑप्शन ए बी, यहाँ पर देखिए यहाँ पर एकता की अभिव्यक्ति, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे भारतीय सोच, यानी कि वो सोच को लेके, थिंकिंग को लेके काफ़ी एक्टिव रहे हैं और लगातार उनका काम यहाँ पे ज़मीनी स्तर पे सोच को लेके या फिर जो आप लोग का जातिवाद है बाकी चीज़ों पर आया तो उनका हमेशा उसमें अपना पक्षधर रहे हुए हैं। तो एकता की अभिव्यक्ति और भारतीय सोच, ये आपका उनका पक्षधर हमेशा इस पक्ष में रहते थे, ठीक है।
आप लोग का देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंडित दीनदयाल की प्रसिद्ध उक्त क्या है, यानी कि प्रसिद्ध युक्ति क्या है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख लीजिए, जो कमाएगा वो खाएगा, जो कमाएगा वो खिलाएगा, या फिर ए बी सी या उपयुक्त कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे उनका जो बार बार उनका मतलब जो कहना था, जो कमाएगा वो खाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे कंफ्यूज करने वाली चीज़ें यहाँ पे दी जाएंगी, जो कमाएगा वो खिलाएगा और यहाँ पे खाएगा, तो बस यहाँ का यही अंतर है, खाएगा खिलाएगा। तो आपको याद रखना जो कमाएगा वही खाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर चीज़ें हैं, आप थोड़ा माइंड लगाओगे तो सारे क्वेश्चन का आंसर करके आओगे, ज़्यादा हार्ड ये सब लोग आप लोग के थिंकिंग पे, थिंकिंग प्रोसेस पे ये क्वेश्चंस के आंसर डिपेंड करते हैं, ठीक है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो थे वो नैतिकता की परिभाषा दी है, उन्होंने कौन सी नैतिकता की परिभाषा दी भैया? तो यहाँ पे ये बोला गया है कि इनकी खोज की जाती है, यानी कि उन्होंने बोला था कि यहाँ पे व्यक्ति बनाता है, समाज बनाता है, संस्कार बनाता है, इनकी खोज की जाती है, तो खोज की जाती है, ठीक है, यानी नैतिकता की खोज की जाती है, कोई बनाता नहीं है इसे, ठीक है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। उसके बाद यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, यहाँ बोला जाएगा कि यहाँ पे उपाध्याय जी ने जीवन में किसके दर्शन का प्रभाव पड़ा, यानी उपाध्याय जी के जीवन में किसके दर्शन का प्रभाव पड़ा, तो शंकराचार्य जी का, महात्मा गांधी का, विवेकानंद जी का, नेहरू जी का। तो इनका जो राइट आंसर हो जाएगा शंकराचार्य जी का। उनके ज़िंदगी में जिसका प्रभाव पड़ा था वो शंकराचार्य जी थे, इनसे बहुत प्रभावित थे। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा शंकराचार्य जी, ठीक है। अब देखिए अब अगला अगला क्वेश्चन देखिए, हम पहुंच चुके हैं बारहवीं क्वेश्चन तक डिस्कशन कर लिए, जो क्वेश्चन हम पढ़ दे रहे हैं, अगर आप लोग ध्यान से सुन ले रहे हो या फिर उसको नोट डाउन कर ले रहे हो तो ये इतना मैं गारंटी देता हूँ कि ये क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप उसे करके आओगे, उसमें कोई भी शंका की बात होगी ही नहीं कि आप उसे आप उसे पढ़ो या ना पढ़ो, उसे याद करो या ना करो, वो अलग बात है। लेकिन एक बार ने आप वीडियो को ध्यान से देखा है और उस क्वेश्चन का आंसर राइट किया आपने कॉपी पेन पे, तो क्वेश्चन को आपको तैयार करने की जरूरत नहीं है, आपके दिमाग में फिट हो गया है, ठीक है। क्योंकि सुनने में और लिखने में दोनों में दिमाग लगता है और दिमाग में जो चीज़ें रहती हैं वो कभी-कभी सामने आती हैं तो साक्षात हमारे सामने प्रकट हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए वीडियो को अभी लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे जो भी चीज़ें होंगी ना यार आपके सेमेस्टर एग्जाम से related B A B com B S C जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आप जरूर चैनल को Subscribe कर लेना, जिससे कि कोई भी दिक्कत आपको इन फ्यूचर सेमेस्टर एग्जाम के लिए नहीं होने वाली, ठीक है। उपाध्याय जी ने भारतीय समाज में व्याप्त, यहाँ पर बोला गया कि असमानता का विरोध किया, ठीक है। तो जातिगत यानी जातिगत जो असमानता थी हमारे देश में, भारतीय समाज में, उसके लिए हमेशा उन्होंने विरोध जताया है, विरोध किया आंदोलन के थ्रू और जितने तरीके से वो कर सकते थे उन्होंने विरोध किया। जातिगत यानी जाति का जो असमानता हमारे भारतीय समाज में है उसको दूर करने के लिए उन्होंने लगातार काम किया, लगातार विरोध किया, ठीक है। यहाँ पर तेरहवीं क्वेश्चन में चलते हैं कि दीनदयाल जी ने मंदिर में पुजारी के लिए किसका पक्ष लिया, ठीक है। तो यहाँ पर दलित और पिछड़े वर्ग, यानी कि दलित और पिछड़े वर्ग को हमेशा उनका अहम था कि आगे लेकर जाना, इसलिए इनके पक्ष में हमेशा रहते थे। तो ये इनका क्लियर है कि इन्होंने हमेशा पक्षधर रहे हैं। तो ये यहाँ पर मंदिर में पुजारी के लिए इन्होंने यहाँ पे ए और बी दोनों, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा, पिछड़े वर्ग और दलित, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पर देखिए उपाध्याय जी परमेश्वर को प्राप्त करने का अधिकार माना है। उपाध्याय जी परमेश्वर को प्राप्त करने का अधिकार माना है, तो यहाँ पे बोला है समान अधिकार, एकल अधिकार चाहिए, समान अधिकार या भिन्न अधिकार, इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग का जो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा समान अधिकार के लिए हमेशा लड़ते हुए आए हैं। तो कॉमन क्वेश्चन आप लोग बार बार देख रहे हो, जातिवाद पे काम कर रहे हैं, समान अधिकार पे काम कर रहे हैं, उन ब्राह्मण को छोड़ के बाकी दलित और वहाँ पे पिछड़े वर्ग के सपोर्ट में रहे हैं, तो ये क्वेश्चन जो आएंगे वो आप कर जाओगे, ठीक है, बस ध्यान से देखते जाओ। पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अनुसार हिंदुत्व क्या है? तो हिंदुत्व क्या है? एक जीवन पद्धति का नाम है, ठीक है। हिंदुत्व क्या है? एक जीवन पद्धति का नाम है उनके अनुसार, इसको याद रखना है दोस्त, इसको याद रखना है, जीवन पद्धति का नाम है। तो ऑप्शन नंबर ए आप लोग का याद रहना चाहिए, ठीक है। दीनदयाल के अनुसार जो व्यक्ति राष्ट्र के प्रति अपने कर्तव्यों को पूरा नहीं करते उन्हें का हक नहीं मिलना चाहिए, उनको किसका हक नहीं मिलना चाहिए? तो जाहिर सी बात है भैया कि आप यहाँ पे कर्तव्यों को पूरा नहीं कर रहे हो और आप हक मांगोगे, किसका हक? अधिकार मांगने का, तो कैसा अधिकार आपको दिया जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कि आप राष्ट्र में हो और राष्ट्र के हित में नहीं सोच रहे हो, अपने कर्तव्य आपका है कि गरीबों की सेवा करना, जातिवाद को दूर करना, बोलोगे मुझे अधिकार है, मुझे अधिकार का हक दिला दीजिए, तो आप इसके हक हकदार नहीं हो, ठीक है। तो ये हमेशा बोलते हैं अधिकार मांगना है आपको तो आपको क्या रहना है, राष्ट्र के प्रति कर्तव्य को पूरा करना है, ठीक है। इतना क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्त मुझे लग रहा होगा कि जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपके दिमाग में सटीक घुस रहा होगा, आप पढ़ो चाहे ना पढ़ो आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए। इस तरीके से हम मजाक मस्ती के साथ पढ़ाते हैं, ठीक है। कोशिश हमारी पूरी रहती है कि क्वेश्चन को हम पढ़ते जाएं और बच्चा समझते जाए, ठीक है। या फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि एकात्म अखंड आकृति में प्रत्येक कारण व्यक्ति, परिवार, समाज, राष्ट्र, विश्व का ब्रह्मांड का क्रमिक विकास होता है, किसका विचार है? यानी कि जो यहाँ पे विचार दिया गया, एक विचार दिया गया है जो कि आप यहाँ देख सकते हो, एक मतलब एक वाक्य है जिसको बोला जाता है, जिसकी ये थिंकिंग है, जिसका ये विचार है। एकात्म अखंड आकृति में प्रत्येक कारक, प्रत्येक परिवार, समाज, राष्ट्र, विश्व का ब्रह्मांड का क्रमिक विकास होता है। तो ये पंडित, आप समझ लो कि आप किसकी इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हो, पंडित दीनदयाल का, तो ये आपका कॉमन आंसर पंडित दीनदयाल का, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपको देखिए यहाँ पे क्या है ना कि आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि यहाँ पे पंडित दीनदयाल उपाध्याय का यहाँ पे विचार क्या है, तो चार पांच विचार दे देंगे अलग अलग लोगों का, उसमें से आपको मान लीजिए ये विचार दिखेंगे तो आप इस विचार को याद कर लीजिए, ठीक है। ये आपका पंडित दीनदयाल उपाध्याय का विचार था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उपाध्याय जी भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष पद का कार्य किया, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितने वर्ष तक कार्य किया, अध्याय यहाँ पे उपाध्याय जी भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष पद का कार्य किया। तो फ्रेंड्स ये आपका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ तक, यानी एक वो यहाँ पर एक वर्ष का यहाँ पे अंतराल, एक, एक वर्ष उन्होंने काम किया उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ तक। तो आपको याद रखना है, आप ध्यान से देख लीजिए, ऐसे कन्फ्यूजन करने वाले बहुत सारे आपको ईयर दिए रहेंगे, बट आपको जो यहाँ पर शताब्दी है इसको याद रखना है, ठीक है।
यहाँ पर देखिए, आज़ादी केवल तभी सार्थक हो सकती है जब हमारी संस्कृति की अभिव्यक्ति का जरिया बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर किसका ये वाक्य है, तो फ्रेंड्स आप बता दीजिए, तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय का भी ये वाक्य है, इस वाक्य को भी आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, धर्म सर्वोच्च है हमारे राज्य के लिए आदर्श चाहिए। धर्म सर्वोच्च है हमारे राज्य के लिए आदर्श चाहिए, तो यहाँ पे धर्म का राज्य, ठीक है, धर्म का राज्य आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, दीनदयाल उपाध्याय ने भारत के सामने समस्या आने का कारण है। दीनदयाल उपाध्याय ने भारत के सामने समस्या आने का कारण है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे राष्ट्रीय पहचान की अपेक्षा, ठीक है, जो हमारे मतलब भारत में जो समस्याएँ आई थी उसका जो मेन कारण था राष्ट्रीय पहचान की उपेक्षा, ठीक है, राष्ट्रीय पहचान की उपेक्षा यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रमुख पत्रिकाएं थी, उनकी प्रमुख पत्रिकाएं कौन कौन सी थी, तो राष्ट्र धर्म, पंचजन्य और स्वदेश, ठीक है, तो ये तीनों इनकी प्रमुख पत्रिकाएं थी, तो तीनों आपका उपयुक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लें जरूर से, ठीक है। चलिए अब अगले अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, ठीक है, कि यहाँ पर दीनदयाल उपाध्याय के प्रमुख विचार थे, दीनदयाल उपाध्याय के प्रमुख विचार थे, तो यहाँ पर इनका प्रमुख विचार उपयुक्त सभी, यानी कि यहाँ पर हिंदुत्व की अवधारणा, समानता की अवधारणा, सनातन धर्म संस्कृति के पक्षधर रहे हैं ये, ठीक है। तो इनका ये तीनों जो होगा इनके प्रमुख विचार है, तो तीनों आपका ये इन्हीं का विचार है, तो तीनों प्रयुक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके विचार हैं, यहाँ पर देखिए ये किस, किसके विचार है, इसको देखना पड़ेगा कौन सा विचार भैया इनका, पढ़ लीजिए एक बार। जब अंग्रेज हम पर राज कर रहे थे तब हमने उनके विरोध में गर्व का अनुभव किया, लेकिन हैरत की बात है कि जब अब जबकि अंग्रेज चले गए तो पश्चिमीकरण प्रगति का पर्याय बन गया है। किसका विचार ये? तो ये विचार आपका पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का है, तो इसको भी आपको याद रखना है। यहाँ पर आगे देख लीजिए कि उपाध्याय जी के अनुसार धर्म का मूल सिद्धांत क्या है, तो यहाँ पर धर्म का मूल सिद्धांत ऑप्शन ए और बी दोनों, यानी शाश्वत और सार्वभौमिक, सार्वभौमिक यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, दीनदयाल उपाध्याय के अनमोल विचार थे, तो उनका विचार क्या था आप सीधे देख लीजिए। हमारी राष्ट्रीयता का आभार आधार भारत माता है, हमारी राष्ट्रीयता का आधार भारत माता है। स्वप्रेम, आत्मीयता या जागरूकता, ये उनके विचार नहीं थे। उनका विचार था यहाँ पे हमारी संस्कृति का आधार भारत माता है। ठीक, यहाँ पे आगे चलते हैं। किसने कहा है कि भारतीय संस्कृति के एक रूप दर्शन के एकात्म आर्थनिक तीसरा विकल्प बन सकता है? ठीक है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी राइट आंसर हो जाएँगे। यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या बोलता है कि मानव प्रकृति में दोनों प्रकृतियाँ रही हैं, यानी मानव प्रकृति में दोनों प्रकृतियाँ रही हैं।
एक तरफ क्रोध और लोभ तो दूसरी तरफ प्रेम और त्याग, किसका कथन है? ठीक है, ये कथन किसका है भैया? तो ये कथन भी आपका पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का है, इसको भी आपको याद रखना है। इनके जो कथन है उसको आप एक बार नोट कर लेंगे जगह ना, तो सभी चीज़ों को याद करने में और समझने में काफ़ी आसानी रहेगी आपके लिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए दीनदयाल के अनुसार, यहाँ पर क्वेश्चन का देखिए क्या है कि दीनदयाल के अनुसार आज़ादी सार्थक तभी हो सकती है जब हम हमारी संस्कृति की अभिव्यक्ति का साधन बन जाए। यानी कि दीनदयाल के अनुसार आज़ादी सार्थक तभी हो सकती है जब हम संस्कृति की अभिव्यक्ति का साधन बन जाए, ठीक है। ये आपका ऑप्शन नंबर एक आपको याद रखना है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे इकतीस क्वेश्चन क्या बोलता है, थर्टी वन, यहाँ भारत के सामने समस्याएँ किसकी अपेक्षा से आती हैं? भारत के सामने समस्याएँ किसकी अपेक्षा से आती हैं? तो फ्रेंड्स यहाँ पे राष्ट्रीय की पहचान, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए थर्टी टू नंबर क्या बोलता है, दीनदयाल अनुसार के अनुसार मानव की प्रगति क्या है? उनके अनुसार मानव की प्रगति क्या है? तो उनके अनुसार अर्थ शरीर प्रगति भी मानव की प्रगति थी, मन बुद्धि की प्रगति भी उन मानव की प्रगति में लेते थे, और आत्मा की प्रगति वो भी मानव की प्रगति के अंतर्गत ही आती थी। तो ये आपका उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए दीनदयाल ने मानवीय स्वभाव की प्रवृत्तियाँ बताई हैं। दीनदयाल ने मानवीय स्वभाव की प्रवृत्तियाँ क्या बताई हैं भैया? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों हो जाएंगे, यानी कि आप लोग को क्रोध और लालच एक हाथ, प्यार और बलिदान दूसरे हाथ, ठीक है। क्रोध और लालच एक हाथ, प्यार और बलिदान दूसरे हाथ, ये मानव की प्रवृत्तियां बताई हैं इन्होंने, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, दीनदयाल उपाध्याय ने किसका लक्ष्य बनाकर जीवन भर कार्य किया? उनका लक्ष्य क्या था, उनका टारगेट क्या था? आप Target Semester पे हो तो आपको पता है हमारा Target Semester है, यानी कि सेमेस्टर एग्जाम पे जो भी दिक्कतें परेशानी होती है बच्चों को, उसको जड़ से ख़त्म करना। तो यहाँ पर उनका टारगेट क्या था उसको भी देख लीजिए। तो उनका जो टारगेट था ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों सही है, यानी समाज सेवा और राष्ट्र निर्माण। वो समाज सेवा और राष्ट्र निर्माण के लिए हमेशा वो कार्यरत थे, कार्य करते थे, उनका टारगेट था। दीनदयाल ने यहाँ पे शादी किया था, क्या दीनदयाल ने शादी किया था? ये बहुत बड़ा सवाल होता है। तो बोलता है हाँ नहीं, शायद हाँ, शायद नहीं, तो हाँ ठीक है, उनकी शादी हुई थी, इसको भी आपको याद रखना है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय थे, ठीक है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय कौन थे? एक गंभीर दार्शनिक थे, एक गहन विचारक थे, या दोनों थे, या इनमें से कोई नहीं, दोनों थे, ठीक है। एक गंभीर दार्शनिक भी वो थे और एक गहन विचारक भी थे, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं कि आप पंडित जी किसकी सहायता से आर एस एस सम्मिलित हुए थे, तो किसकी सहायता से वो आर एस एस की में सम्मिलित हुए थे? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बोलेंगे कि भाऊ राव जुगादे, ठीक है, भाऊ राव जुगादे और नानाजी देशमुख दोनों लोग की सहायता से उन्होंने आर एस एस ज्वाइन किया था, ठीक है। सनातन धर्म कॉलेज में उनकी मित्रता किससे हुई? सनातन धर्म कॉलेज में उनकी मित्रता यहाँ पे बलवंत महाशब्दे और यहाँ पे सुंदर सिंह भंडारी, दोनों लोगों से उनकी मित्रता हुई थी। तो आपका ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों उनका सही हो जाएगा। दीनदयाल उपाध्याय जी ने किस वर्ष लखनऊ में राजनीतिक सम्मेलन का आयोजन किया था? तो दीनदयाल उपाध्याय, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग इंपॉर्टेंट इसके सामने लिख लेंगे, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस वर्ष उन्होंने लखनऊ में राजनीतिक सम्मेलन किया था, तो 21 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, 21 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, इसको याद करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि हमारे सारे जो पार्ट वन के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हमने पैंतीस, तीस से पैंतीस क्वेश्चन आपको डिस्कशन करके दिखा दिए, ठीक है। इसके बाद भी कोई दिक्कत समस्या होती है आप बताएंगे, और आप लोग कमेंट बताएंगे क्या चीज़ आपको रिक्वायरमेंट है, क्या दिक्कत आपको सेमेस्टर एग्जाम में आ रही है, हम आप लोग के प्लेटफॉर्म के माध्यम से जल्दी इसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए, थोड़ी बिल्कुल लगती है, थोड़ी भी आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रही हो, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पहली बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना। हर अपडेट इन्फॉर्मेशन और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगे। Thank you friend, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।